साठी थाना क्षेत्र में शराब कारोबारी अपने कारोबार से नहीं आ रहे हैं बाज। न्यूज़ नाइन टाइम्स, नरकटियागंज से सफीर अहमद की रिपोर्ट। बिहार में पूर्ण शराबबंदी के बावजूद भी साठी थाना क्षेत्र में शराब कारोबारी अपने कारोबार से नहीं आ रहे हैं बाज। सूबे के मुखिया नीतीश कुमार ने 2016 में पूर्ण रूप से शराबबंदी लागू की है, उसके बावजूद भी शराब कारोबार चरम सीमा पर है। आपको बता दें कि बिहार में पूर्ण शराबबंदी लागू है, लेकिन जगह-जगह पर शराब की बड़ी खेप पकड़े जा रहे हैं। शराब पीने से लगातार मौतें हो रही हैं। यह भी अनुमान लगाया जा रहा है कि एक जिले से प्रतिमाह लगभग हजारों लीटर देसी चुलाई शराब और अंग्रेजी शराब बरामद की जा रही है और शराब कारोबारी को जेल भेजा जा रहा है, फिर भी शराब कारोबार अपनी चरम सीमा पर है। वहीं एक ताजा मामला साठी थाना क्षेत्र से है, जहां 50 लीटर देसी चुलाई शराब के साथ एक कारोबारी को साठी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। वहीं बताया जा रहा है कि बुधवार की देर रात्रि गुप्त सूचना मिली कि बसंतपुर गांव के तुर्की नाला के पास शराब रखा हुआ है। वहीं जानकारी देते हुए थानाध्यक्ष उदय कुमार ने बताया कि बसंतपुर गांव के तुर्की नाला के पास गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी की गई, तो छापेमारी के दौरान कारोबारी सहित 50 लीटर देसी चुलाई शराब बरामद की गई। शराब कारोबारी की पहचान प्रमोद मुखिया, पिता वीर बहादुर मुखिया, वार्ड नंबर एक बसंतपुर निवासी के रूप में की गई है, जिन्हें बिहार मद्य निषेध अधिनियम के तहत मामला दर्ज करते हुए गुरुवार को बेतिया न्यायालय भेज दिया गया। वहीं छापेमारी दल में शामिल थाना अध्यक्ष उदय कुमार, दरोगा अरविंद कुमार सिंह, पीएसआई जैसल कुमार, जितेंद्र कुमार ओझा एवं चौकीदार सहित पुलिस बल मौजूद रहे। NEWS 9 टाइम्स।